नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UP ANM 2800 Grade Pay और स्वास्थ्य पर्यवेक्षक सुपरवाइजर 4200 Grade Pay को लेकर के लगातार पत्र भेजे जा रहे हैं, चाहे स्वास्थ्य महा परिवार कल्याण स्वास्थ्य विभाग को भेजे जा रहे हो, महानिदेशक को या फिर मुख्यमंत्री जी को भेजे जा रहे हो। कोर्ट से ऑर्डर हो जाने के बाद एक अगस्त को लास्ट सुनवाई हुई थी, उसी दिन मैटर डिस्पोज्ड ऑफ हो गया था। हालांकि एक कंटेम्प्ट याचिका जिस पर 8 अगस्त को सुनवाई हुई थी और आगे भी उस पर डेट लगी हुई है, यानी कि जो पहले का आदेश है उसका अनुपालन क्यों नहीं किया गया, तो अवमानना याचिका फाइल की गई है। और जो 1 अगस्त को सरकार की पुनर्विचार याचिका खारिज हुई है, तो उसी के बाद से आप देखेंगे जिलेवार ज्ञापन दिया गया है जिला सीएमओ ऑफिस में, और उसी के बाद से लगातार जिलेवार ज्ञापन परिवार कल्याण स्वास्थ्य परिवार कल्याण विभाग को भी भेजे जा रहे हैं, मुख्यमंत्री कार्यालय को भी भेजा जा रहा है। इसमें देखिए, एक बार भर्ती होने के बाद जो भी अर्हता संबंधी नियमावली होती है, क्योंकि आप देखेंगे पहले एक वर्षीय कोर्स, फिर डेढ़ वर्षीय कोर्स, फिर द्विवर्षीय कोर्स, उसमें 6 मंथ का जो इंटर्नशिप भी होता है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना है। जब भी ये लागू होगा तो आप सभी को इसका बेनिफिट मिलेगा। आने वाली भर्तियों में एलिजिबिलिटी संबंधी कोई नियमावली में बदलाव हो तो अलग बात है, वो दूसरे जो अभी अभ्यर्थी सेलेक्ट होंगे, जो बहनें अभी चयनित होंगी, तो उनके लिए वो अलग होगा। लेकिन जो लोग सेलेक्ट हो चुके हैं, एक बार जब ये लागू हो जाएगा 2800 Grade Pay, तो सभी को फ़ायदा मिलेगा। और यहाँ पर देखिए, जो सुपरवाइज़र, जो पर्यवेक्षक होंगे, तो उनको अपने आप ऑटोमेटिकली उनका Grade Pay बढ़ाना होगा, क्योंकि सेम Grade Pay पर तो रखेंगे नहीं, प्रमोशन के बाद उनका Grade Pay बढ़ाना होगा। तो 2800 के बाद सीधे सीधे 4200 Grade Pay का जो मानदंड है उत्तर प्रदेश में, तो उनको 4200 Grade Pay. अब यहाँ पर देखिए, कार्य दृष्टि से देखा जाए तो जितना कार्य आप सभी एएनएम बहनों को है या फिर पहले के जो भाई भी सेलेक्ट हैं, जो पहले पुरानी वाली भर्तियों में, अगर आप इसमें देखेंगे, अभी आप देखेंगे कि एक एम पॉक्स को लेकर के लगातार एडवाइजरी जारी की जा रही है, तो सबसे बड़ी जिम्मेदारी आप सभी की होती है और सबसे ज़्यादा सुविधा भी आप सभी को मिलना चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। और एक चीज़ आप सभी और यहाँ पर बिल्कुल श्योर हो जाएं कि जब भी ये आदेश लागू हो जाएगा, जब भी सरकार की तरफ से आदेश हो जाएगा Grade Pay बढ़ाने को लेकर के, तो आपकी जब से ज्वाइनिंग डेट होगी तब से आपको उतना Grade Pay पर जो भी बढ़ा हुआ वेतन होगा एरियर्स के रूप में मिलेगा और वर्तमान में आपका Grade Pay बढ़ा करके मिलेगा। यानी कि आपको बेनिफिट आपके ज्वाइनिंग डेट से मिलेगा, सभी को मिलेगा, जो भी पुराने कार्यकर्ता होंगे, नए कार्यकर्ता, हज़ारों लोगों को फ़ायदा होना है। अगर आप सभी सभी की संख्या जोड़ लेंगे, जितने भी कार्यकर्ता हैं पहले के, वर्तमान में जो नई भर्ती वाले हैं या फिर जो पर्यवेक्षक हैं, तो सभी को जोड़ लेंगे तो संख्या हज़ारों में है। पहले एक लेटर संत कबीर नगर से भेजा गया था, वहाँ से ज़िले से मुख्यमंत्री जी के निजी सचिव जी को, और उसकी प्रतिलिपि परिवार कल्याण को भेजी गई थी। इसी प्रकार से आप देखेंगे महाराजगंज से भी ये लेटर भेजा गया है परिवार कल्याण महानिदेशालय महानिदेशक जी को।
और सेम वही चीज़ें हैं ग्रेड पे को लेकर के कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता एवं स्वास्थ्य पर्यवेक्षक पुरुष महिला के वेतनमान के संबंध में ज्ञापन। उपरोक्त विषय सादर अवगत कराना है कि माननीय मुख्यमंत्री जी उत्तर प्रदेश सरकार को संबोधित, ठीक है, मुख्यमंत्री जी के नाम Uttar Pradesh basic health workers एवं पर्यवेक्षक एसोसिएशन जनपद महाराजगंज के ज्ञापन दिनांक 16 अगस्त 2024 का संदर्भ ग्रहण करने की कृपा करें, जिसके द्वारा माननीय उच्च न्यायालय प्रयागराज की खंडपीठ लखनऊ द्वारा पारित आदेश दिनांक 4 जुलाई 2023 की प्रति संलग्न करते हुए और एक आदेश 1 अगस्त 2024 को भी आया है। स्वास्थ्य करते हुए स्वास्थ्य कार्यकर्ता एवं स्वास्थ्य पर्यवेक्षक पुरुष महिला के वेतनमान के संबंध में ज्ञापन प्रेषित किया गया, जिसको इस पत्र के साथ मूल रूप में संलग्न कर आपकी सेवा में अग्रतर कार्रवाई हेतु प्रेषित है। तो ये बहुत ही अच्छा प्रयास जिलेवार किया गया था और उसका बेनिफिट देखने को मिल रहा है। और देखिए, जब भी लड़ाई हो, जब भी संघर्ष हो, अपने न्याय की लड़ाई हो, संघर्ष हो, तो हर स्तर से होना चाहिए, सिर्फ कोर्ट के सहारे नहीं, सिर्फ विभाग या सरकार के सहारे नहीं। पहले प्रयास उसी तरह से किया गया था, लेकिन अब दोनों स्तरों से प्रयास चल रहा है। तो इस तरह से प्रयास किया जाएगा, भले ही थोड़ा समय लगेगा, लेकिन समान कार्य के लिए समान वेतन, आर्टिकल 14, आर्टिकल 16 संविधान की। तो एक न एक दिन ऐसा समय बहुत जल्दी आने वाला है जब आप सभी को बढ़ा हुआ वेतन ग्रेड पे के रूप में, आप सब बढ़ा हुआ ग्रेड पे आप सभी को वेतन के रूप में मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, संघर्ष चाहे जिन साथियों ने किया हो, लेकिन उनको तो फ़ायदा मिलेगा, लेकिन जितने भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता होंगे पुराने नए भर्ती के या फिर आने वाले नए भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, तो उनके लिए भी फिर बढ़ा हुआ ग्रेड पे ही लागू होगा, तो फ़ायदा सभी को मिलेगा। इसी तरह से जो स्वास्थ्य पर्यवेक्षक हैं उनको भी फ़ायदा मिलेगा, उनका भी ग्रेड पे अपने आप बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि प्रमोशन के बाद सेम ग्रेड पे तो रख नहीं सकते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि प्रयास किया गया है और फ़ायदा सभी को मिलने वाला है। तो आप सभी को भी सहयोग करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। तो कुल मिलाकर की इतनी ही अपडेट है ए एन एम अट्ठाईस सौ ग्रेड पे और साथ में सुपरवाइजर बयालीस सौ ग्रेड पे को लेकर के आगे की जो भी अपडेट मिलेगी आप सभी को समय समय पर उसकी जानकारी देते रहेंगे। तो वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर कर दिया करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिएगा। धन्यवाद।